हेलो फ्रेंग्स वेल्कम बाक तू माई चानल आज हम बनाएंगे जर्दा याने की मीठे चावल आईए से मनाना शुरू करता है जर्दा बनाने के लिए यहां पर मैंने लिया है आधा ग्लास बासमती चावल जिसको मैंने धोकर बिगो के रखा है तकरीबन आदे घंटे के लिए एक बरतन में मैंने लिया है अल्मोस्ट एक लिटर जितना पानी इसमें मैं आड़ कर रही हूँ तीन चममज रोज वाटर औ हमारे पानी में बॉइल आ चुका है इसमें हम राइस आड़ कर लेंगे तो फ्लेम को हाई रखते हुए हमें चावल को पका लेना है और इसे हम पूरी तरह से नहीं पकाएंगे सिर्फ 90 परसंट जितना पकाएंगे हलका सा कच्छापन हमें चावल में रहने देंगे हमारे चावल जो है वो 90 परसंट को खोच चुके है इसे हम स्ट्रेंड कर लेंगे उसी बरतन में हमने लिया है एक चमज घी हमारा गी जैसे ही मेल्ट होने लगेगा हम उसमें अड़ करेंगे द्राइपूट्स वैसे तो आप अपनी चॉइसे के कोई भी ड्राइपूट्स ले सकते हैं यहां पर मैंने बादाम पिस्ता काजू और किश्मिश लिया है तो यह मैंने 8-10 काजू लिया है बारी कट हुए थोड़ा साम बचाएंगे गार्निशिंग के लिए 8-10 बादाम है इसे भी हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे पांच से साथ पिस्ते हैं इसे 10-15 सेटे करेंगे उससे जादा नहीं करना है हमें कुछ किश्मिश आड़ करूंगी मैं किश्मिश आपको पहले नहीं आड़ करने है वरना यह फूलने लगते हैं अब इसमें आड़ करूंगी वन थर्ड कप चीनी एक तीहाई कप एक बद श्टर करके इसमें आड़ कर लेंगे थोड़ा सा पानी जड़ा सा आड़ किया है मैंने लेके पूरा कपलिया था जड़ा सा आड़ किया इसमें हम चीनी को घुलने देंगे चीनी हमारी पूरी तरह से पानी में घुल चुकी है अब हम इसमें जो हमारे राइस थे जिसको आड़ कर लेंगे साथी मैं आड़ करेंगे आदा चममाच कि लाइची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर देने के बाद अब हम इसे ढग देंगे और एक तवे पर रखकर इसे दम दे देंगे अब चाहें तो इसके ऊपर एक हेवी वेट जैसा कुछ रख सकते हैं ताकि स्क्रीम बाहर ना निकले और फ्लेम को हमें बिल्कुल ही लो रखना है और तकरीबान इसे दस से बारा मनेट के रहे हम दम दे देंगे इसे दम पर रखके हमें 10 प्रिंट हो चुके हैं आईए एक बाद चेक कर लेते हैं इसमें अच्छे से स्टीम आ चुकी है और यह रेडी है बिल्कुल इसे डिश आउट कर लेंगे हाँ तो रेडी है हमारा जर्दा इसे जरू ट्राइब करिए और मेरे चैनल को लाइक शेर यह रोग धनल कोड़ पार्राइब कर अच्रीक थे हॹंड पार्ष ऑप ख़रेँ ज truths से सी यह रेडी हैं 1 गीया चीमर्साइब कर अाइब нормально कर दो कली है घल चीमर्साइब करने में अचार के चीछ हैं दो चीमर्साइब कर वीचिछ उर्सानें पांसे से ट वाम उर्साइब क